Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे Crooked Nose Deformity. क्या है Crooked Nose Deformity, क्या इसका ट्रीटमेंट है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले जो वीडियोज हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, Crooked Nose Deformity, जिसको लोकल लैंग्वेज में नाक की हड्डी का टेढ़ापन और टेढ़ा नाक जो प्रॉब्लम बोलते हैं, ये एक बड़ी ही आम समस्या है। इसके बारे में जानना बहुत महत्वपूर्ण बात है। Crooked Nose प्रॉब्लम जो नोज की एक डिफॉर्मिटी है, जिसमें नोज जो है वो दो तरीके से अफेक्ट होता है। फर्स्ट, फंक्शनली, जो नाक का जो ओरिजिनल फंक्शन है, पेशेंट को नेजल ब्लॉकेज रहता है, उसको नोज से ब्रीदिंग नहीं आता। एंड सेकंड जो है उसको जो अफेक्ट है वो कॉस्मेटिकली भी पेशेंट्स को प्रॉब्लम होता है। जो नोज का लुक है, क्योंकि उसका नोज जो है वो सी शेप्ड होता है, एस शेप्ड होता है, डेविएटेड होता है, because nose जो है अपने चेहरे का एक सेंट्रल पार्ट होता है। It provide beauty to the face, चेहरे को संतुलित जो है वो ब्यूटी प्रोवाइड करवाता है। तो ये जो कॉम्प्लेक्स जो Crooked Nose Deformity होती है, ये दोनों तरीके से क्या है नोज को अफेक्ट करती है, कॉस्मेटिकली भी और फंक्शनली भी। सो <clears throat> नाउ कैसे इसको ट्रीट किया जाता है, क्या इसका ट्रीटमेंट है? दोस्तों, Crooked Nose Deformity का जो ट्रीटमेंट है उसको एक सर्जरी है सेप्टोराइनोप्लास्टी। जिस सर्जरी करने का जो गोल है, मोटो है, first we get a blockage free nose, कि आपका जो नोज जो ब्लॉकेज है वो करेक्ट हो। आज नहीं लाइफ लॉन्ग के लिए पेशेंट का कभी नोज ब्लॉक नहीं होना चाहिए। और पेशेंट कोई अगर यंग आर्मी एस्पिरेंट है, एयरफोर्स में जाना है, तो वहाँ पे उसको अनफिट नहीं होना चाहिए, क्योंकि नोज का प्राइमरी फंक्शन है just to provide function to the body, आपको सांस आना चाहिए, तो पहले उसको ठीक किया जाता है। एंड साथ में जो कॉस्मेटिक लुक के रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम है, नोज को क्या है स्ट्रेट किया जाता है। जो अपना जो मिड एक्सिस होता है वहाँ पे नोज को बिल्कुल जो है उसका जो टेढ़ापन है उसको स्ट्रेट किया जाता है। दोस्तों, ये जो सर्जरी है सेप्टोराइनोप्लास्टी, ये करीब ढाई से तीन घंटे की सर्जरी होती है। ये सर्जरी अंडर एनास्थीसिया होती है। बहुत सारे लोगों में मिथ है कि इस सर्जरी में बहुत सारा पेन होता है, ऐसा नहीं है, पेशेंट्स को इसमें पता नहीं लगता। एंड दोस्तों, एक दिन का पेशेंट्स को हॉस्पिटल में एडमिशन की ज़रूरत होती है। इसका जो ट्रीटमेंट है उसमें सर्जरी के बाद में नोज के ऊपर एक छोटा स्प्लिंट लगाया जाता है जिसको प्लास्टर अपन बोल सकते हैं। ये जो प्लास्टर है ये कमिंग जो है टेन डेज तक पेशेंट्स के नोज के ऊपर रहता है। एंड आफ्टर टेन डेज जब स्प्लिंट को हटाया जाता है, जब प्लास्टर को हटाया जाता है, तो दोस्तों नोबडी कैन रिकग्नाइज कि कहाँ से इसमें क्या हुआ है। यूजुअली लोगों को ये रहता है कि इसके नोज़ के ऊपर चीरा लग जाएगा, नोज़ के ऊपर निशान आ जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं है। जो नोज़ की जो सर्जरी की जाती है बड़ी एंडोस्कोपिक टेक्निक से की जाती है और बहुत छोटा सा यहाँ पे एक निशान करके इसको ओपन नोज़ को किया जाता है ओपन राइनोप्लास्टी में, जिसमें बिल्कुल बाल जितने सूचर्स आते हैं जो हार्डली टेन डेज़ के बाद रिकॉग्नाइज नहीं होते। So usually nobody can recognise कि कहाँ से नोज़ को ओपन किया है। सर्जरी के बाद में दोस्तों आप अपना रूटीन सारा वर्क कर सकते हो। कुछ चीज़ें हैं जैसे कोई स्मोकिंग करता है, अल्कोहल लेता है, तो वो उसको थोड़ा सा करीब करीब एक महीने तक थोड़ा सा कम करना होता है या अवॉइड करें तो बेस्ट होता है। और हैवी जिम और जो डंबल और हैवी वेट लिफ्टिंग वो कुछ थोड़ा सा अवॉइड करना होता है। रूटीन ट्रेडमिल करना, घूमना फिरना, सब कुछ सारा काम आप कर सकते हो। बाकी इसके अलावा इसमें जो है और कोई प्रिकॉशंस और सेफ्टी मेजर्स नहीं हैं। ये जो चेंजेस होते हैं नोज़ के अंदर ये लाइफ लॉन्ग के लिए होते हैं, जिसमें दोनों इम्पोर्टेंट हैं। फर्स्ट, हमें जो है ब्लॉकेज फ्री नोज़ मिलना चाहिए एंड सेकंड अपना नोज़ स्ट्रेट होना चाहिए। एंड दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि राइनोप्लास्टी के लिए आप अपना सर्जन का जो चुनाव है वो एक बहुत इम्पोर्टेंट है। आपका जो सर्जन है, जो राइनोप्लास्टी सर्जन है, वो एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसको नोज़ की three D anatomy, three D जो नोज़ की जो डिफॉर्मिटी है उसके बारे में पता होना चाहिए। नहीं तो मे बी अगर सर्जन कॉन्फिडेंशियल नहीं है तो हो सकता है कि आपको एक डिफॉर्मिटी और उसमें ऐड हो जाए। इसलिए सर्जन का चुनाव करने से पहले अपने पेरेंट्स से जाके सर्जन से मिलना चाहिए, उसकी वेबसाइट्स पे उसके टेस्टिमोनियल्स देखना चाहिए, सर्जन का एक्रीडिशंस देखना चाहिए, आप जो नॉन डॉक्टर्स हैं उनके बारे में पूछना चाहिए, क्योंकि अगर एक बार में जो नोज की सर्जरी होती है उस टाइम बेस्ट रिजल्ट आते हैं। अगर गलती से वो नोज़ की डिफॉर्मिटी करेक्ट नहीं होती है और जब उसका रिवीजन सर्जरी की जाती है तो उतने अच्छे रिजल्ट आने के चांसेस कम होते हैं। इसलिए दोस्तों जो है आपको अच्छे से अपने को सर्जरी कराने से पहले अपने डॉक्टर के बारे में से एक या दो या तीन बार कंसल्टेशन लेके अच्छे से जो है आपको सेटिस्फाई जो है होना चाहिए और फिर जो है सर्जरी के बारे में जो है वो सोचना चाहिए। सो आई होप दोस्तों कि ये जो Crooked Nose Deformity की जानकारी है वो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। एंड वीडियो में जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन को प्रेस करना नहीं भूलें, जिससे आने वाले नए वीडियोज़ हैं उनकी जानकारी आपको मिलती रहे। Thank you.